दोस्तों नमस्कार, मैं Mukesh Sharma, आपका मित्र, आपका भाई। दोस्तों आज मैं अपने सेवानिवृत्त होने वाले भाइयों के लिए एक बहुत ज़रूरी जानकारी लेकर आया हूं। जैसा कि सभी सेवानिवृत्त भाई मेरे जानते हैं कि नवंबर माह में उन्हें Life Certificate बैंक में जाके लंबी लंबी लाइनों में लगकर जमा करवाना होता था। भारत सरकार ने कोविड 19 की महामारी को देखते हुए दोस्तों उसमें एक छूट दे दी है। अब आपको जो 30 नवंबर तक सर्टिफिकेट जमा कराने होते थे, अब वो आप physically भी और डिजिटल भी घर में बैठकर ही जमा कर सकते हैं। दोस्तों इसके लिए सरकार ने 31 दिसंबर तक का टाइम निश्चित किया है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिकेशन के डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ऑफिस को अपने पत्र संख्या सत्ताईस डैश दस ओब्लिक दो हज़ार बीस डैश पी ओ डेटेड बाईस दो हज़ार बीस के पत्र अनुसार यह तिथि बढ़ा दी है। ठीक इसी प्रकार रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भी अपने पत्र संख्या C O dash H R M D number दो हज़ार दो ओब्लिक इक्कीस dot zero one dot zero zero oblique दो हज़ार बीस डैश इक्कीस डेटेड पच्चीस नौ दो हज़ार बीस के अनुसार स्थिति को बढ़ा दिया है। दोस्तों यह तो वो पत्र हैं जिसके अनुसार अब आप 31 दिसंबर तक अपने Life Certificate को जमा करवा सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों अब सरकार ने एक और बढ़िया मौका दिया है कि आप Digitally घर बैठ के भी अपना Life Certificate जमा कर सकते हैं। दोस्तों अब मैं आपको उस वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जिसके माध्यम से आप घर बैठकर ही अपना Life Certificate जमा कर सकते हैं। वह वेबसाइट है W W W dot Jeevan Pramaan dot G O V dot in. दोस्तों इस पर जाकर आप क्लिक कीजिए, इसमें आपको जीवन Life Certificate का ऑप्शन आएगा, उस ऑप्शन पर आप जाइए। उसमें आपको अपने आधार कार्ड का एक कॉलम मिलेगा, उसमें आप अपना आधार कार्ड नंबर फीड कीजिए। जैसे ही आप अपना आधार कार्ड नंबर फीड करेंगे तो आपने जो अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड करवा रखा है दोस्तों, उस पर आपको एक ओटीपी आएगा। आप उस ओटीपी को देखकर जैसे आप भरेंगे, देखेंगे सेकंडों के अंदर आपका Life Certificate जनरेट हो जाएगा, जिसकी आप प्रिंट आउट भी लेकर अपने पास रख सकते हैं दोस्तों, जो कि आपके रिकॉर्ड में बहुत ज़्यादा काम आएगा। दोस्तों कोई भी वीडियो अपने दम पर नहीं बनती है, उसके लिए एक टीम काम करती है, उसके लिए इन्फॉर्मेशनें मेरे मेरे मित्र देते रहते हैं ताकि मैं आप लोगों तक वो बातें पहुंचा सकूं। मैं अपने उन सभी दोस्तों का धन्यवादी हूं। दोस्तों ये बिल्कुल लेटेस्ट बात अगर आपको पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी सभी सेवानिवृत्त साथियों को, चाहे वो Railway के हों चाहे वो किसी राज्य सरकार के हों, उन्हें भी मेरी वीडियो भेजकर इसका फ़ायदा दें और मेरे चैनल Mukesh Sharma Railway को सब्सक्राइब करें। शीघ्र ही मैं आपके पास और किसी नए टॉपिक के साथ आऊँगा। धन्यवाद।